दोस्तों वेलकम टू पावर इसर मैं हूँ आपका दोस्त थारशित और आज हमारे साथ है All New Generation Mahindra Thar आज हम फुल डीटेल रिवीव आपके इसका लिखाया है आज हम डीटेल में बात करेंगे न्यू थार में आपको क्या ओफर किया गया है इसकी प्राइजिंग कितनी है, इसकी ओन रोट प्राइस कितनी है जैसे कि आप जान चुके है कि जो इसकी बेस विरेंट की प्राइस है ये हैं 9,80,000 रुपे काफी ज़्यादा competitive price रखा है और जो आज हमारे साथ इसका base variant खड़ा हुआ है डीजल मैनुल में इसकी हर डीटेल आपसे शेर करेंगे क्या मिलता है आपको इसमें खास दोस्तो अभी आप देख रहे हैं all new Mahindra Thar इंडिया में Mahindra Thar गो total 3 trims में offer किया गया है पहली इसकी base trim, AX trim उससे अगर आप उपड़ चलते हैं तो AX optional trim और top of the line trim है इसकी LX trim इन सारी trims को मिला के आपको offer किये गए है total 13 variants जिसमें आपको diesel, petrol, दोनों engine option दिये गए है दोनों में आपको 6-speed talk converter based automatic option मिलता है काफी बहतरी engine options आपको दिये गए Mahindra के दुआरा और अगर आप इसके looks को देखते हैं तो आपको Jeep Wrangler की इसमें याद आने वाली है जो गाड़ी आपको 80,000,000 के आसपास पढ़ती है वो Mahindra आपको वही design आपको एक made in India car इंडिया में offer कर रही है as a mass market के लिए और design देखींगे आप इसकी तो काफी जादा एक आपको eye catchy design मिलेगी जो आपकी ये नई थार है इसकी लंबाई, चोड़ाई, उंचाई, सब कुछ बढ़ा दी गई है इसमें अब आपको दी गई है all new third generation Mahindra की chassis जो की जादा safe है, तो चलिए बात करते हैं इसके design की तो ये देख रहाँ इसके design को सबसे पहले आपकी नज़र जाएगी इसके काफी बड़ी front bumper की और जिसको आप cladding भी कह सकते है ये इसका AX variant है जो की इसका base variant है डीजल में इसकी कीमत है 10,85,000 रुपे एक शो रूम, इसकी on road price भी मैं आपके शेयर करूँगा और अगर आप यही petrol में लेते हैं, manual के साथ, तो इसकी price है 9,80,000 रुपे design देखेंगे, यहां देख रहाँ आप इसके काफी बड़ीया आपको इसमें plastic quality मिलती है काफी top notch की आपको quality मिलेगे, कहीं पे भी आपको इसमें cost cutting इसमें feel नहीं होने वाली है front में आप देखेंगे इसके circular halogen headlamps को, जो की एक rugged look आपको इसमें देता है क्योंकि अगर आप इसकी LX trim लेते हैं, इसमें आपको 18 inch की alloy wheels मिलते है और यह इसकी base trim है, जिसमें आपको 16 inch का rim मिलेगा steel में और tire size है इसका, 245,75,8,16 का, देख सकते हैं और इसका जो ground clearance है, यह है 219 mm का, जो गाड़ी की लंबाई है यह मिलती है आपको 3985 mm की, जो इसकी चोड़ाई है यह है 1820 mm की 1820, और जो इसकी आपको उचाई मिलती है, यह 1920 mm की है अगर आप इसके diesel में चले जाते हैं, अपने top of the line variant की है और इसकी जो कीमा तभी रखी गई है, जो की hard top के साथ आती है यह 1375 mm की रखी गई है, और एक खास बात यह है कि इसमें आपको जो roof है इसमें तीन तरीके के option अभी दिये गए, जो सबसे पहला option आपको मिलेगा यह soft top का मिलने वाला है, जो की अभी आप देख रहे है एक आपको इसमें convertible top का भी option मिलता है और एक मिलेगा आपको इसमें hard top का option उसमें कुछ जो आपको roof है वो इस material की देखने को मिलेगी जिसमें आपको roof mounted speakers देखने को मिलेगे और काफी जादा एक अच्छी आपको sitting capacity देती है क्योंकि जो आपको पीछे की seats मिलेंगी यह front facing मिलेगी जैसी की आगी की seats से और फैब्रिक seats मिलेंगी लेकिन hard top सिर्फ आपको LX trim offer किया जाएगा जिसकी base की जो price है petrol में वो 12,50 रुपे है बेस विरिंट से आपको इसमें ABS, EBD or brake assist option मिलता है वहीं अगर आप इसके color options की बात करें तो total 6 color options आपको मिलते है बेस विरिंट से ही आपको इसमें 4x4 on wheel drive का option मिलता है तो यह काफी बढ़िया बात है जिसमें आपको shift to fly का option भी दे रही है महिंद्रा यानिकि आप second low से सीधे 4th high में जा सकते है और जो इसका crawling function है इसमें आपको 42 ratio 1 का crawl factor देखने को मिलता है यानिकि अगर आपका engine 42 times उसकी crank shaft revolve कर रही है तो आपका wheel सिर्फ एक बार घुमेगा जिससे अब आपको नई महिंद्रा थार में 33% जादा traction देखने को मिलता है जिसकी काफी जादा ज़रत होती है अगर आप off-roading करते है जो ये tires आप देख देख रहे है इसकी AX trim में ये खास तोर पे इसनो चेंज के साथ compatible किये गए महिंद्रा के द्वारा और जो इसकी LX trim आई की जो की alloy है थोड़ी सी aesthetically design की गई है इसमें snow chains उतनी जादा बहतर तरीके से यूज नहीं हो पाएगी और alloys है तो उनको डेमेज होने के चांसे जादा होगे तो अगर आपको एक rough and up vehicle चाहिए तो आपके लिए ये जो AX trim है ये जादा सुटिबल होती है जो इसका approach angle है ये आपको 41.8 degree का मिलने वाला है जो इसका rear में departure angle है ये आपको 36.8 degree का मिलने वाला है वहीं जो इसका break over angle आप देखेंगे ये वाला ये आपको 27 degree का मिलने वाला है लेकिन ये सारी values महिंद्रा नहीं शेयर करी है इनके 18-inch के alloys के साथ ये इसके 16-inch के steel rim wheel है त अगर आप endeavor की बात करते है तो वह 800 mm देती है और Fortuner आपको 700 mm और यहां देखेंगे के कुछ इंटियर के लेयाउट को इंटियर काफी जादा प्रीमियम कर दिये गए उसी के सांथ काफी smartly डिजाइन किये गए क्योंकि जो इसके इंटियर के सारी electronics का पार्ट है ये एक sort of water यहां कि अगर आप हल्की फुल की बारिश में अपनी छट को खोल के सको चलाते है तो इसके जितने switch gears है और हल्की फुल के जो आपको जो भी electronic पार्ट है AC का सिस्टम है उसको डैमेज होने के चांसे काफी कम है इंटियर एक लिमिट तक वाशेवल है और आपको drain plugs मिलने वा यह जो आपको infotainment system है LX trim है इससे जो उपर वाली trim है वहां पर आपको 7 inches का infotainment मिलेगा इसमें आपको navigation और यह सारे basic feature मिलते है एक आपको grab rail मिलने वाली यह पैसेंजर के लिए यह जो सबसे बहतरीन चीज इसमें लगती है महिंद्रा ने आपको एक प्लेट दी है जिसम आपको chrome elements दीए गए जो कि काफी जादा अच्य लगते है headroom गाड़ी में काफी जादा है यहां देखिंगे आपको एक footstep मिलता है जो कि काफी rugged है टोटल आपको steel construction का देखने को मिलेगा जो कि long run में आपको कहीं भी ऐसा नहीं लगेगा कि इसकी quality degrade हो रही है या फिर कुछ अब हम बात करेंगे इसके engine options की तो इसमें भी आपको total दो engine options ओफर किये गए है जलिए सबसे बहले बात करते हैं इसके petrol options की तो इसमें आपको 2-liter का turbo charge direct injection petrol engine ओफर किया गया है यह BS6 compliant engine है जो कि आपको power offer करेगा maximum 150 horsepower की 5000 rpm और जो इसका maximum torque है यह आपको 320 nm का maximum torque offer करेगा 1500 से ले इसके बाद काफी सारी chances है कि यह engine आपको अपको अपनी XUV3WO में देखने को मिले स्कॉपियो में देखने को मिले जो कि अभी उनका launch होना बाकी है एक चीज में आपको और बताता हूं कि जो इस engine है यह आपको all aluminium construction के साथ मिलता है जो कि काफी जादा light weight है power to weight ratio इस engine का काफ आपको समय देखने को मिले कि इंटेक और exhaust wall दोनों में dual overhead camshaft के साथ ही इंजन आता है और इसम आपको मिल जाता है 6-speed manual और 6-speed torque converter बेस्ट automatic option जो इसका top converter है यह आपको ASIN AISIN manufacturer है एक Japanese जो की transmissions बनाता है वो supply कर रहा है और जो इसका 6-speed manual transmission है यह स्कॉपियों से बारो किया गया है अब हम चलते है इसके 2.2 liter turbo charge diesel engine की और यह एक BS6 engine है again CRDI technology के ओपर यह बेस किया गया है यह again all aluminium construction के साहता है जो कि इसका power to weight ratio भी बढ़ एनिवेस लेवल्स भी काफी कम हो जाते है और गाड़ी में जो overall chassis का frontal load है वो भी काफी decrease zone में help होता है इसमें आपको electronically controlled variable geometry turbo charger का यूज किया गिया है मैं आपको एक नजर इसकी दिखा देता हूं इसको open करना उतना ज्यादा tricky नहीं है आपको engine से इसका front से इसके mechanism को open करना है यहां पर आपको इसके latches देखने को मिलेंगे जो कि एक महिंद्रा की legacy में ही आपको जाता देखने को मिलता है और इसमें थोड़ा सा effort लगा कि आप इसको open कर सकते है यहां पर आपको कोई भी insulation pad नहीं दिया गिया है जो कि यह clearly show करता है कि अब जो ये engine है काफी जादा refined हो इसके in-cabin NVH levels है यह काफी जादा कम हो गए है यह आप इसकी काफी बड़ी टर्बो चार्जर की unit देख सकते है जो की again बहुत अच्छी आपको performance ओफर करने वाली है फ्यूल अपको एक अच्छे लेवल तक देखने को मिलेगी यह आपको एक अच्छे लेवल तक देखने क कि यह आपको काफी अच्छी दी गई है जैसे महिंद्रा क्लेम कर रही है कि यह अपना 75% maximum talk यानि कि जिसकी value आईगी 285 Nm की यह ओफर कर देगा अपने 1250 mm से यानि कि बहुत अच्छी power band है एक जो talk band आपको मिल रहा है lower rpm पे वो काफी अच्छा है जो gearbox यह अपने सांथ ला कि अच्छी देखेंगे premium फिनिश आपको काफी मिलती है इसमें एक jack knife की आपको इसमों की गई है और जैसे इसका LX trim आता है मैं आपसे अपडेट करके सब कुछ इसकी इन्फॉमिशन आपसे देता हूँ था कि आपको इसमें logo देखने को मिलेगा काफी बड़े आपको इसम मिलते हैं जो कि ऐसे कुछ है बाकी illuminating आपको इसमें keyhole मिलता है यह देख सकते हैं और काफी अच्छा लगता है जैन्मिली यह आप इसके सारे एक welcoming feature है जो आपको overall lights मिलती है काफी अच्छी लगती है जो red आपको इसमें accents जो दिये गए काफी बहतरी लगते काफी sporty लगते ह सबसे बहले आप door panel की बात करेंगे तो glass area इसका काफी जादा है front passengers के लिए यह सब कुछ आपको hard top सब कुछ आपको hard material देखने को मिलेगा but again जो fit of finish है एक up to level आपको देखने को मिलेगी bottle holder holder आपको मिलता है कुछ और space आपको दिया गया है और काफी जादा neatly place किया गया है जो दो speaker front में मिल जाते है और चार speaker आपको roof mounted मिलेंगी hard top के साँ तो total 6 speaker हो गए बट यह सिंपल इसमें कुछ नहीं मिलेगा AX trim में यहां पर आपको basic controls मिलता है जो की जादा कुछ नहीं है ABS EBD brake assist यह के कुछ feature है traction control इस variant में अभी नहीं offer किया गया है height up अगे यहां से इसमें height option सिर्फ आपको recline set कर सकते है यह इसका base variant है फिर भी आपको देखेंगे इसमें आपको vinyl seats का option मिलता है जो कि अगिन काफी जादा surprising है जो इसका side support है जो आपको bucket seats का एक effect दिन की कोशिस की गई है off-roading में आपको एक grab करके रखीगी अपनी seat में वो मुझे काफी अच्छा लग सिटिंग पोश्चर जो इसका सीटिंग हाइट सीट्स की वो काफी अच्छी लगी गी आपको इसमें और अगर अगर इसके LX टेम में जाते है इसमें आपको fabric seats मिल जाएंगी तो fabric अगें वो भी comfortable है बट वो top-of-the-line वेरेंट तो महीं रने एक अलग सापको इसमें कॉंसे की है नीचे अगर आप footwell देखेंगे तो जो पैडल के बीच का distance है वो काफी जाद अच्छी तरीके से मैंटेन किया गया है यहां पर अगर आप डैशबोड के व्यू से देखते है तो काफी अच्छी खासी आपको सीटिंग हाइट मिलती है बॉनिट आपको अच्छी तरी कीजिए या फिर कहीं भी ट्रिपल नॉजल आपको देखेंगे फ्रंड में मैं भी आपको डीटेल में दिखांगा इसका वाशर यूनिट मिलती है जो कि अगें काफी अच्छा स्प्रेट करेंगी वाशर फ्लूट का आपके विंड स्क्रीन में और काफी चौड़ी आपको इसमें विंड स्क्रीन देखने को मिलती है यहां पर जो आप हाट तॉप देख रहे है इसकी जो क्वालिटी है हाट टच में अगें लेकिन काफी फाइन आपको मिलेगी यहां सर आप देखेंगे इसके सारी चंट्रोल सारे फॉंड को काफी अच्छा लगगे स्टेंग मां एकसरी सोकेट बार एक्रम ऑको दॉप देख ने के अगे काफी मस्कुलर आपको हुनते को मिलता है डूल से मिलेगہ। काफी अच्छी इसकी एक साउंड आपको मिलेगी, यहां पर आपको space मिल जाता है, को center console, अगर आप देखेंगे, इसा को center console है, circular आपको इसमें AC vents offer किये गए, AC के सारे controls यहां दिये गए, passenger side के airbag को off करते है, तो यहां पर कुछ आपको indications show करे गए, 12V का आपको accessory socket आपको यहां मिलता है, और LX trim में आपको USB का option भी मिल जाएगा, अब बात करते हैं इसके कुछ, यहां से हम transmission की, तो यह इसका 6-speed का manual transmission है, अगर यही जाए में आपको turbo petrol engine के साथ भी offer करेगा, तो वो काफी अची बात है, आपको इसमें 4-wheel drive का option भी मिलता है, और इसमें आप directly 2-high से 2-4 में shift हो सकते हैं, अगर आप मालीजिए 2-high से 4-high में आप shift हो सकते हैं, इसको shift to fly कहती है, यानि कि चलते-चलते ही आप यह सब कुछ कर सकते हैं, जो कि अगर हाइवे में हैं, तो आपको गाड़ी रोकने की जरुद नहीं है, काफी अच्छा मुझे एक function लगा इसमें, बाकि इसमें अगर आप 4-low से 4-high में आते हैं, तो जो overall torque को multiplication है, यह 2.48 times हो जाता है, यानि कि बहुत जादा एक massive torque आपके दोनों wheels को जाने वाला है, जो रियर में आपको differential मिलता है, यह mechanical locking differential है, और front में आपको इसमें, जो differential system मिलेगा, यह आपको normal type मिलने वाला है, बट उसमें एक twist है, वो में अभी आपसे शेयर करता हूं, कि जो इसके front और रियर दोनों axles है, इसमें आपको brake locking differential मिलता है, यानि कि मानली जी अगर आपकी गाड़ी कहीं ऐसे रस्ते में है, कि आपके जो तीन पहीं है यह हवा में आचुके है, और सिर्फ एक पहिए को proper traction मिल पा रहा है, तो उस condition में जो आपके वहिकल का एक control unit है, जो की brake locking differential को control करना है, या इसको govern करता है, वो जो तीनो पहिए हवा में है, उसमें automatically brake apply कर देगा, और जो सिर्फ एक पहिए को अच्छी खासी traction या फिक ग्रेप अबी भी बाकी है, सिर्फ सारी सारी पावर उसी वील को जाएगी, उससे आपकी गाड़ी आसानी से उस tricky situation से बहार निकल सकती है, तो brake locking differential काफी जादा important है, और काफी एक advanced feature है, इस प्राइस में जो महिंदरा में आपको offer किया जा रहा है, इसमें एक चीज और है कि, अगर आ और आपकी rear की wheels में जाने वाली है, जिसी कि आप गाड़ी जादा थेज स्पीड में जला सकते है, आपका mileage जादा बढ़ेगा, आपके parts का wear interior भी कम हो जाएगा, वो भी काफी अची बात है, जिसमें सेंटर में आपको transfer case मिलता है, यह 50-50% आपके talk को split करता है, यानि कि अग चोटे साइस का मिलता है, बड़ इसमें अच्छी यह है, कि यह lockable है, यानि कि अगर आप tension भी ना करें, अगर आप सारे documents इसमें रखना चाते है, और चाम भी लगा के आप जा सकते है, इस speakers का placement आप यहां को जैसे grill दी गई है, जिसमें लगवा सकते है, बाकि मेरा अगर headroom देखना चाहेंगे, तो मेरा headroom आप यह देख सकते है, shoulder room और यह सब कुछ आपको proper मिलेगा, और जो door third आपको feel हो रही है, वो भी मुझे अच्छी लगी, जो आपको सारे power window के controls है, यहां आपको मिलेंगे, यह one touch automatic नहीं है, normal आपको मिलेंगे, और speed आप कुछ यहां देख आपको मिलेंगे, और जो overall glass area यह काफी अच्छा काज आपको मिल जाता है, चलिए अब पीछी की सीट्स में आपको दिखाता हूं और वीडियो को करते है, कुछ यह सारे allen key का यूस किया है, जो कि थोड़ा सा आपको premium feel देने के लिए, और जो आपको hinges में दिये गए, यह आ पीछ आपको काफी अच्छा स्पेर वील देखने को मिलेगा, तेल लाम्स आपको स्क्वार शेप में मिलती है, जो कि यह से कुछ डिजाइन है, आप यहां से अगर इसके रियर माते है, यह सीट मैं आपको लिए अपको यहां जैसे देखने को मिल रहा है, वैसे यहां भी इसमें आसानी से पीछे बैठ सकते हैं इसके चाल लोग, दो ऐसे दो ऐसे और आगे दो लोग और तो सिक सीट रे लेयाऊट यह और इसका जो बैंस ताइप लेयाऊट है, उसमें भी दो से तीन लोग इसली अकुमोडेट हो जाएंगे, जो नीचे आपको फ्लोर बोड दि सीट देखनों मिल रही है और थोड़ा प्रीमियम टच के साथ है अगें यह उतना जादा कंफोर्टेबल नहीं है जो आपको यह सीट ऑफर करेंगे बट फिर भी अच्छा कासा आपको कार्गो स्पेस के साथ साथ अच्छा कासा आपको इस पेस देते तो यहां पर आप यह देखिए हैड रूम आपको काफी अच्छा मिलेगा और अगर आप इसके अलेक्स ट्रिम भी देखते है उसमें आपको रोल केच कॉशन मिल जाते है तो यह है मेरा है एड रूम जो की प्रॉप और है डी एफ टीजल एक्स फ्लूड जो इसमें महिंद्रा नहीं अपना टैं अगर आप जादा लंबे टूर में चलेगे तो आप इसको खुद भी कर सकते हैं यहां पर आपको इसको फिल करना है और डीजल का आपको कन्वेंशनल आपको यहां पर फिलिंग नॉजल मिलेगा ऐसा कोच है इसको आप लॉक कलीजे तो यह था महिंद्रा थार का मेरा एक जो की काफी जादा एक capable off-roader है इसकी test drive की आपके लिए काफी जल्दीक वीडियो आईगी उसमें मैं काफी सारी details आप से शेयर करूँगा जो customers का feedback है वो भी मैं आप तक लान की कोशिस करूँगा और इसमां आपको यह diesel variant है तो इसमां आपको SCR का use देखने को मिलेगा जो क वो भी petrol भी काफी अच्छा option आपके लिए mileage figures की बात करें तो 11-12 आपको petrol offer कर देगा और अगर आप डीजल में आते हैं तो 14-15 का आपको mileage diesel offer कर देगा तो यह था महिंद्रा थार आपके सामने सारी details में आप से आगे शेयर करता हूँ इसकी तो मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ बाकि अगर आप price list इसकी देखना चाहते हैं एक बार price list में आपके लिए mention करके जा रहा हूँ तो मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ जै हिंद्र जै भारत वन्ने मात्रम